नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर पर दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महतोपूर्ण जानकारी को ले करके आई आज हम सभी मूली के पत्तों को खाने के फायदे के भारे में जानते हैं हम सभी मूली के पत्तों का सेवन करते हैं लेकिन क्या आपने कभी भी इसके पत्तों के स्वास्थे लाबों के भारे में सोचा है मानो या ना मानो लेकिन वास्तों में मूली के पत्तों में मूली से अधिक पोशक तत्व शामिल होते हैं वे ऐसे गुणों से भरे हुए हैं जो आपको बीमारियों से दूर रखने में मदद करते हैं ये पोशक तत्वों से समरिध आहार प्रदान करते हैं और लोह कैल्शियम, फोलिक एसीड, विटामिन सी और फासफोरस जैसे कुछ महतोपून खनीज कई शारीरी कारियों के लिए अवश्यक हैं तो क्या आप इन स्वास्थे लाभों के बारे में जानना चाहेंगे जिहां तो आएए जानते हैं इससे होने वाले फायदों के बारे में सबसे पहले तो मुली के फायदे रूप प्रतिरोधक शमता को बढ़ाते हैं मुली के पत्तों में मौजूद उच्छ लोहा सामगरी ठकान के लिए एक आदर्श निवारक है मुली के पत्ते खनीज में भरपूर होते हैं जैसे लोहे और फासफोरस जिससे शरीर की प्रतिरक्षा बढ़ जाती है इनमें विटामिन C, विटामिन A, थियामिन जैसे अन्य आवश्य खनीज भी शामिल हैं जो धकान का मुकाबला करने में मदद करते हैं एनीमिया और कम हिमोगलोबीन के स्तरवाले मरीजों को मुली के पत्तों को ग्रहन करने से फायदा हो सकता है क्योंकि पत्तियों में मौजूद लोहा उनकी मेडिकल कंडिशन्स को कम करेगा मुली के पत्ते हैं आहार फाइवर का श्रोत मुली के पत्तों में मुली की तुलना में अधिक फाइवर होता है फाइवर को पाचन क्रिया में मदद करने के लिए जाना जाता है मुली की पत्यों की मदद से कब्ज और फुला हुआ पेट जैसे असुविधा जनकसमस्या में मदद मिलती है मुत्र वर्धक के रूप में मुली की पत्यों का आप लाव उठा सकते हैं मुली के पत्यों का रस एक प्राकृतिक मुत्र वर्धक है यह स्टोंस को पिखलाने में मदद करता है और मुत्राशय को साफ करने में मदद करता है इसके यह गुन मुली में भी होते हैं मुली के पत्यों में मजबूत रेचक गुन होते हैं जो कब्ज और प्लांटिंग को कम करने में मदद करते हैं इसके आलबा मुली के पत्तों के लाव में से एक मुखे लाव है कि ये बलड को प्यूरिफिकेशन के साथ क्लीन करता है मुली के पत्तों में रक्त शोधक गुण होते हैं ये सकर्वी को रोकने में मदद करते हैं यह आश्चर्य की बात है क्योंकि मुली के पत्तों में जड़ों की तुलना में अधिक महातरा में विटामिन सी होती है और इसलिए मुली के पत्तों में जड़ की तुलना में मजबूत एंटिकोब्रियूटिक गुण होते हैं बवासीर का अच्छुक दवा है मुली के पत्तें जिहां मुली के पत्तियों को बवासीर जैसे दर्दनाक स्थितियों के इलाज में मदद करने के लिए बहुत ही अच्छा पाया गया है जुमान रोधी गुणों के काराण मूली के पत्ते सूजन को कम करने के लिए जाने जाते हैं मूली के पत्तों को सुखा कर पाउडर तयार करें इसके बाद बराबर मात्रा में चीनी और पाउडर को पानी में मिला कर ठीक पेश्ट तयार करें इस पेश्ट को खाया जा सकता है या सूजन पर लगाया जा सकता है इसके अलावा पीलिया में मुली के पत्तों का जूस बहदलाफकारी होता है मुली के पत्तियों से पीलिया जैसी बीमारियों का इलाज होता है मूली की पत्तियों को इस इस्थिती को ठीक करने में कुशल पाया गया है पत्तियों को पीश कर एक छिद्र पून कपड़े के माध्यम से अर्क निकाले की आवश्यक्ता होती है पीलिया का इलाज करने के लिए 10 दिनों तक रोजाना आधा लेटर रस का सेवन करें कई हर्बल दवाओं के स्टॉक में लोगों के लिए मूली का रस होता है मूली के पत्ते हैं गठिया रोग की दवा गठिया शायद दुनिया में सबसे दर्दनाक बीमारियों में से एक है इसमें जोडों में दर्द और भायानक सूजन होती है जो सभी तरह के असुविधा पैदा कर सकते हैं मूली के रस का बरावर मातरा में चीनी और पानी मिक्स करके एक पेश्ट बना कर इस्तेमाल किया जा सकता है यह पेश्ट उपरी तोर पर घुटनों के जोनों पर लगाया जा सकता है इस पेश्ट का नियमित उप्योग दर्द को दूर करने और सूजन को कम करने में मदद करता है इसके अलावा यह मधुमिह से छुटकारा दिलाती है मूली के पत्तों में कई गुण होते हैं जो रक्त शरकरा के अस्तर को कम करने में मदद करते हैं इस प्रकार मूली के पत्ते शूगर यानिके मधुमेह में शामिल किये जाने वाले कुछ महतोपून खादे पदार्थों में से एक हैं मूली के पत्ते उच्छ रक्त ग्लुकोज के स्थर को कम करके मधुमेह को रोकने में मदद करते हैं शरीर से विशाक्त पदार्थों को दूर करने में भी मुली के पत्तों का कोई तोड नहीं है मुली के पत्तों में अवश्यक पोशक तत्व शामिल होते हैं इन में मौजूद पोशक तत्व और रोगान रोधी और जिवान रोधी गून शरीर से विशाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करते हैं इसके अलावा कैंसर के उपचार में भी आप मुली के पत्तों का प्रयोग कर सकते हैं पत्तियां विटामिन C में उच्छ होती हैं जो एक इंटियोक्सिडेंट के रूप में कारे करती हैं और शरीर में DNA को शिकाओं को मुक्त कर्ण के हानिकारक प्रभाओं को नियंतरित करते हैं इस पौधे में उपस्थित फाइटो केमिकल्स और इंथो साइनीन कैंसर संबंधी गुनों के विरोधी हैं और शरीर को कोलन, पेट गुर्दा और आतों जैसे कैंसर से बचाते हैं तो देखा दोस्तों आप सभी ने आज हम आप सभी के लिए लेकर के आये थे एक ऐसी जानकारी जिसके सारे आप बहुत सारी बिमारियों का इलाज कर सकते हैं जी हाँ, बहुत लोगों को देखा होगा आपने कि मूली के पत्तों को खाते नहीं हैं बलकी फेक देते हैं लेकिन मूली के पत्ते भी मूली की तरह ही बेहद लापकारी साबित होते हैं अगर आप इनका सदुपयोग करते हैं तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले पेसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महतोपूर्ण जानकारी को लेक करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों